हेलो एवरिवन, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल S.A. English Classes आज के इस वीडियो में मैं आपको कीचन से जुड़ी वेकैबलरी को आज पढ़ाने वाली हूँ सो बने रहें मेरे वीडियो में सो आज का कीचन वेकैबलरी है देखिए, इंग्लिश तो हम लोग सीखते हैं कि छोटे छोटे जासे की कडाही के रखकन को क्या कहते हैं फिर बहुत सारे ऐसे चीजे होते हैं चाज चननी को क्या कहते हैं तो टी शेटरेनर कहते हैं इस तरीके से जो बहुत सारे ऐसे कीचन के समान होते हैं, उसके इंगलिश हम लोगों पता नहीं होते हैं जब हम लोग इंगलिश सीख रहे हैं तो हम लोगों को चाहिए कि हम लोग इन सब चीजों पे भी ध्यान दें खीक है जैसे कि अगर ओखिली को क्या बोलते हैं ? मोटार और पैसल कहते हैं। तो उस तरह की इंग्लिश को भी सीखना चाहिए। क्योंकि किचन में शारा क्या क्या हूं हैं grants को सब में दोखिए रहा ज़ूर से हम लोगों को याद करना चाहिए। उसे हम लोगों को बोलना आना चाहिए सो इसलिए मैं आज आपके लिए किचन से चूरी वेकम लड़ी लाई हूँ सो अगर आप लोगों को पसंद आए तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं मैं इसका और भी इसी तरीके से और भी वीडियो में लाऊंगी ठीक है हमारा पहला पहला यह है चाय का पतीला चाय का पतीला को इंग्लिश में क्या बोलते हैं सॉस पैन बोलते हैं चाय की छन्नी टी इस्ट्रेणर बोला जाता है ठीक है घड़ा ठीक है ना जिसमें ठेंड़ा पानी होता है घड़ा उसको पीचर बोला जाता है पानी का मटकर देखें पानी के मटके को वाटर पॉट कहा जाता है ठीक है लोटा को मोला जाता है वाटर वैसल डूद का कैन को मिल्क कैन कहा जाता है आटे की थाली को फ्लार प्लेट कहा जाता है ठीक है खाना बनाने वक्त जो कपड़ा पहना जाता है आपने अकसर देखा होगा एड वगारा में एप्रॉन उसको कहा जाता है ठीक है एप्रॉन रोटी बनाने वाले बोड को बोला जाता है रोलिंग बोड रोलिंग बोड और बेलन को रोलिंग पिन चिम्ता को बोला जाता है टॉंग्स चिम्ता और जिससे गरम खाना पकड़ा जाए उसे पिंसर्स कहते हैं पिंसर्स अगर आप लोगों को ये कीचन से जोड़ी वेकबिलरी अगर पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर दें इस वीडियो को शेयर करें लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप लोगों को बहुत सारे कीचन के वेक के बलड़ी चाहिए तो कमेंट जरूर करें